हाँ, आज अपन बात करेंगे आपकी BSTC 2024 की, ठीक है। और जो भी न्यू एस्पिरेंट है या फिर जिसने भी पिछली बार एग्ज़ाम दिया था, उन सभी के लिए ये एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि BSTC का जो आपके हालांकि थोड़ा सा नज़दीक एग्ज़ाम आ गया है, 50 दिन आपके पास बचे हैं आज के दिन को भी, क्योंकि वैसे इकतीसवां महीना है तो 50 दिन आपके पास सेपरेट बच रहे हैं। 50 दिन में भी बहुत कुछ पाया जा सकता है अगर आप में वो लगन है, आपके पास में उसके प्रति मतलब कहते हैं ना अपनी ईमानदारी से अगर आप काम करते हो और ईमानदारी से अगर 50 दिन तक टिक के जो मैं आज रणनीति आपको दे रहा हूँ अगर इसको फॉलो कर लेते हो तो आपको 450 से नीचे कोई रोक नहीं सकता, 450 से ऊपर आप जाएंगे, ठीक है ना। ये गारंटी है, 450 प्लस आप लेके आओगे। लेकिन कंडीशन एक ही है कि कुछ चीज़ें आपको हैं वो आज से ही मतलब फॉलो करनी पड़ेगी। थोड़ी सी बातें भी सुन लो। वो चीज़ें क्या है, एक तो ये कि आप खुद अभी बैठ के आज का आज अब घंटा पर बैठ के 5-10 मिनट बैठ के अलग कहीं रूम में और ये सोचना कि मेरा दिन भर में टाइम वेस्ट किन किन चीज़ों पर टाइम वेस्ट हो रहा है जिसकी ज़रूरत नहीं है, अगर मैं ना भी करूँ तो काम चल जाएगा। ये चीज़ें आप एक बार बैठ के सोचो कि कितनी मैं रील्स देख रहा हूँ, कितनी मेरे व्हाट्सअप Instagram इन सब में टाइम वेस्ट हो रहा है मेरा फालतू चीज़ों में, और कहीं मैं बर्बाद तो नहीं आ रहा हूँ आईपीएल वगैरह देख के, ठीक है, जो कि एक अपना खुद का एक बिजनेस है, लोगों का टीमें खरीदते हैं, मैच कर रहे हैं, कोई क्वेश्चन भी वहाँ से नहीं आएगा, ठीक है। तो मतलब ये चीज़ें आपको बैठ के देखनी कि मेरा टाइम वेस्ट हो कहाँ रहा है। एक तो वो उस टाइम को कंप्लीटली वापस अपने काम में लेना स्टडी में, और स्टडी सिर्फ BSTC 2024 की पढ़नी है, इसके अलावा अदर कुछ नहीं पढ़ना। इसके अलावा और भी किसी की प्रिपरेशन करें तो सब छोड़नी पड़ेगी, सिर्फ और सिर्फ आपको इसकी तैयारी करनी है। तो सबसे पहला काम क्या करोगे, मैंने अभी सिलेबस भी लिखा है, आज के सेशन में सिलेबस भी एक कंप्लीट सिलेबस है, आपको 3-4 पेज भरेंगे सिलेबस के। वो सिलेबस सबसे पहले अगर आपने लगा रखा है पेज पर लिख रहे हैं तब तो ठीक है, उस सिलेबस को पेज में लिखो और अपने सामने स्टडी टेबल के सामने चिपका लो। पहला काम तो ये होना चाहिए, स्टडी टेबल के सामने सिलेबस को चिपकाना है, ये आपको पहला काम करना है, ठीक है ना, हर हालत ये काम करना है। उसके बाद में अपने इस प्लानिंग की तरफ अपन आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो BSTC 2024 जिसमें फॉर्म स्टार्ट आज से हो गए हैं, थोड़ी बातें कर लेते हैं। 11 मई से लेकर 30 जून को आपके एग्जाम होना है। ये 50 दिन का जो समय आपको मिल रहा है, इसका अगर भरपूर यूज किया जाए तो टीचर बनने से कोई रोक नहीं सकता। और रीट पात्रता भी अगर गवर्नमेंट बीजेपी से हटा रही है, ध्यान से सुनना, रीट पात्रता परीक्षा हटा देती है तो सीधा ही रीट होगा, मतलब इसके बाद में डायरेक्ट रीट लेवल 2 एग्जाम दिया, that's it पास। तो अच्छी बातें हैं, बीच में अलग अलग एग्जामों से नहीं गुजरना पड़ेगा, जैसा भी खैर गवर्नमेंट की स्कीम है वो तो है, है तो है। तो मतलब कुल मिला के जो पढ़ लेगा BSTC डेढ़ दो साल दो साल में हो जाएगी, और सेकंड ईयर में तो आप BSTC कर रहे होंगे, उस टाइम अगर वैकेंसी आ जाती है तो फॉर्म भर सकते हो, तो कितना बढ़िया है। अच्छा, ये फॉर्म कौन कौन भर सकता है इस BSTC वाला, जो 12th पास है वो भी, और जिसने 12th exam result का वेट कर रहा है वो भी, दोनों भर सकते हैं, ठीक है। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की, थोड़ा सा एग्जाम पैटर्न जान लेते हैं। BSTC का पेपर 600 नंबर का होता है, 600 Marks का पेपर होता है और नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, ठीक है ना, मतलब no negative marking, negative marking नहीं होती है। इसका मतलब ये है कि आप सारा पेपर पूरे के पूरे जो हैं 200 क्वेश्चन 200 के 200 करके आना है। <clears throat> नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे 200 और हर क्वेश्चन होगा 3 नंबर का, हर क्वेश्चन 3 नंबर का है। गलत भी हो गया तो माइनस मार्किंग नहीं, गलत है तो गलत है, गलत का कुछ नहीं मिलेगा, सही के आपको तीन नंबर मिलेंगे। तो बात यह है इसमें चार सब्जेक्ट होते हैं। एक तो है पहाड़, ये पहाड़ है, बहुत बड़ा पहाड़ है Rajasthan GK, reasoning, Hindi and English, कोई कोई बच्चे हिंदी की जगह संस्कृत लेते हैं, इंग्लिश तो मस्ट है, इंग्लिश तो आप हटा नहीं सकते, इसलिए इंग्लिश को पहले से ही फिक्स कर दिया इन्होंने। पता था कि आप इंग्लिश से दूर भागते हो, ये सब जानते हैं, इसलिए इंग्लिश तो कहा कि ना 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 बेटा कहाँ, इंग्लिश तो फिक्स है, इंग्लिश के बीस क्वेश्चन आएंगे, बाकी तो हिंदी या ऑप्शन में संस्कृत ले सकता है, हालांकि मैं तो हिंदी पढ़ाऊंगा। हिंदी के तीस क्वेश्चन आएंगे, इंग्लिश के बीस क्वेश्चन आएंगे, कुल मिला के एक सब्जेक्ट मान लिया मैंने ये, क्योंकि चार है ना, चार चार ग्रुप में आएंगे एग्जाम पैटर्न, इसलिए। और एक है शिक्षण अभिरुचि, टीचिंग एप्टीट्यूड, ये एक वो है आपकी जो BSTC की शिक्षण अभिरुचि है वो किसी भी बच्चे को लोड लेने की जरूरत नहीं है। जैसे मैं फिर बता दूं क्या है कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, मैंने पिछली बार भी कहा था और बच्चे पेपर देख के आए थे वैसा का वैसा हुआ था। पचास क्वेश्चन शिक्षण अभिरुचि का आते हैं, उसमें से पैंतीस से चालीस क्वेश्चन ऐसे होते हैं, चालीस मान के चलो, जो आप अगर थोड़ी सी प्रैक्टिस करके जाओगे, सोचोगे तो आराम से कर लोगे। आठ दस क्वेश्चन थोड़े से ऐसे होते हैं जिसमें कुछ फैक्ट अगर डाल दिए जाते हैं तो बात अलग है। मतलब स्मार्ट स्टडी करनी है, इस पर ज़्यादा फोकस बिल्कुल नहीं करना। हाँ, रोजाना का कोई एक मॉडल पेपर निकाल लो, मैंने आठ दस तो अपलोड कर रखे हैं, मैंने हालांकि टॉपिक भी करा रखे हैं सारे, तो और, और मैं बीच मॉडल पेपर आपके लेता रहूंगा। तो शिक्षण अभिरुचि की बिल्कुल लोड नहीं लेनी है, वेरी इजी। कैसे कि आपसे कैसे प्रश्न आएंगे पता है, जो न्यू कमर्स है उनको बता रहा हूँ, बाकी तो आ, सब जानते हैं कि भाई एक बच्चा है वो क्लास में शोर कर रहा है, ठीक है, तो आप कैसे चुप कराएंगे? चार ऑप्शन होंगे, जो बेस्ट होगा वो उसको टिक करना है। फिर आपसे पूछेंगे कि एक स्टूडेंट है वो रोजाना चलते ही क्लास बंक कर लेता है, रेगुलर स्कूल नहीं आ रहा, आप किसको शिकायत करेंगे, क्या करेंगे? एक बच्चा है वो होमवर्क करके नहीं ला रहा, आप क्या करेंगे, पीटेंगे, मारेंगे। तो मतलब एक अच्छे विचार के आंसर ना तो पीटेंगे, पीटना मारना बिल्कुल नहीं होता है। मतलब वेरी इजी, वेरी इजी। आप देखना मैंने मॉडल पेपर अपलोड कर रखे हैं, अभी प्लेलिस्ट को ठीक कर दूंगा फिर से, तो वेरी इजी, इसमें लोड मत लेना, पढ़ना इसको है, सिलेक्शन ये कराएगा। ये जो डेढ़ सौ नंबर है ना, वन फिफ्टी मार्क्स, इसमें बिना पढ़े हुए बच्चे के चालीस नंबर नहीं आते, ये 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 इसमें भी नहीं आते और इसमें भी नहीं आते।
ये तीन पर ज्यादा फोकस करना है, ये बहुत ईजी है। ये सिर्फ हवा है, हवा, माहौल, जैसे पशु परिचर में बी पार्ट का माहौल है, बाकी मुश्किल नहीं है, माहौल है, चल रहा है। नई चीज आते हो ऐसा डरा दिया जाता है कि आप ऐसा कुछ डरने की जरूरत नहीं है। राजस्थान जीके रीजनिंग हिंदी इंग्लिश पर पकड़ करनी है। पचास क्वेश्चन राजस्थान जीके के तीन तीन नंबर के डेढ़ सौ नंबर, पचास रीजनिंग के तीन तीन नंबर के डेढ़ सौ नंबर, हिंदी के तीस, नब्बे नंबर की हिंदी है, साठ नंबर की इंग्लिश है, वन फिफ्टी मार्क्स आपके आ रहे हैं। पिछली बार चौदह प्रश्न एक ही कैप्सूल से आए थे, वही वैसा ही वो कैप्सूल कामयाब है वैसे तो और चीज़ें बना दूंगा, लेकिन ट्राई करेंगे कि एक बार टॉपिक पूरे कर ले अपन। मैं इंग्लिश का टॉपिक पूरे कराऊंगा आपको, ठीक है। फिर सिक्स नंबर रुचि में पचास वन फिफ्टी मार्क्स हो गया। अब मेरी बात सुनो, अब मैं थोड़ा सिलेबस की बात कर लेता हूँ। छह सौ नंबर का ऐसा मैंने आपको दे दिया। राजस्थान की जो मॉडर्न हिस्ट्री है, आधुनिक राजस्थान का इतिहास, उसमें किसान आंदोलन आपके आ रहे हैं। ये लिख लेना पेज में, ये लिखना, टिक करते जाओ क्या हो गया क्या याद है, ठीक है। जनजातीय आंदोलन आ रहे हैं, पर प्रजामंडल आंदोलन आ रहे हैं, राजस्थान का एकीकरण आ रहा है और राजस्थान के अठारह सौ सत्तावन क्रांति, पांच मेजर टॉपिक आ रहे हैं। दो अपने हो चुके हैं, तीसरा आज शाम तक एक पूरा प्रयास करूं, थोड़ी सी कसर रह गई है, अगर हो जाता है तो, वरना मॉर्निंग में तो हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। ये लगातार, अब एक भी छुट्टी बीच में लगातार आएंगे आपकी क्लासेस, लगातार कंटिन्यू। तो ये अपना दो तीन दिन में फिनिश है। कल संडे को हो सकता है दोनों चिपका दूं, एकीकरण और क्रांति पूरी चिपका दूं, तो ये कल ही खत्म हो जाएगा। ज्योग्राफी में ज़्यादा बड़ी ज्योग्राफी नहीं है, नदियां और झीलें हैं, जलवायु और मृदा है, और राजस्थान की स्थिति विस्तार एवं भौतिक प्रदेश। ये टॉपिक तो वैसे अपने ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट तो कर लिया, कुछ चीज़ें करानी है बाकी। ज्योग्राफी में ज़्यादा नहीं, क्योंकि मैंने वो बाकी चीज़ें राजस्थान इकोनॉमी में जोड़ दी है, है ना, उसमें उसमें पढ़े पढ़ेंगे अपन। ज्योग्राफी में तीन ही देख लो आप। राजस्थान की पॉलिटी, हालांकि पहले पढ़ा रखी है लेकिन एक बार अपडेट करूंगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। आप चाहें तो पढ़ना शुरू कर सकते हैं, लेकिन मैं पॉलिटी पहले करवा दूंगा आपको, ये मॉडर्न हिस्ट्री होते ही पॉलिटी करा दूंगा, क्योंकि ये पहले पढ़ रखी है अपने, कुछ चीज़ें अपडेट हो गई, जैसे कुछ चीज़ जोड़, एक दो चीज़ें जुड़ी है, बाकी इसमें चेंज नहीं है ज़्यादा। पॉलिटी में ज़्यादा चेंज होगा ही, नाइन्टी एट परसेंट सेम है, आप चाहो तो पढ़ सकते हो, लेकिन मैं चाहता हूँ थोड़ा सा और जुड़ा दूँ भाई, कोई चेंजेज हुए हैं, नए बन गए राज्यपाल, जब कोई भी बन गए चेंज हो गए, कुछ चीज़ें मतलब थोड़ा सा मुख्यमंत्री नए बन गए, सरकारें चेंज हो गई, तो कुछ चीज़ें थोड़ी जोड़नी है। इसलिए आप चाहो तो अगर एक बार रुके हुए तो रुक जाओ, जब तक कल्चर कंप्लीट कर लो, मॉडर्न हिस्ट्री कंप्लीट कर लो, ये मैं करवा दूंगा अभी जल्दी जल्दी, क्योंकि ये अपने पास काफ़ी कंटेंट है ही, बस उसको अप टू डेट करना है। तो देखो आपकी जो बुक में लिखा है राजस्थान की कार्यपालिका, राजस्थान की व्यवस्थापिका, राजस्थान न्यायपालिका, ये तो हेडिंग्स होती है। राजस्थान की व्यवस्थापिका में विधानसभा अपन को पढ़ना है। थोड़ी बहुत आपको बाहर का शोर आ रहा होगा भाई, पास वाली छत पे ही एक साथ छोड़ के मतलब भजन कुछ प्रोग्राम है तो ज़्यादा आपको बताए सिटी में वैसे आवाज़ ज़्यादा गूंजती है, थोड़ा एडजस्ट कर लेना। कार्यपालिका में राज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद, ठीक है ना, यानी कि गवर्नर, सीएम और कैबिनेट जो है वो पढ़ना अपन को। और न्यायपालिका का मतलब उच्च न्यायालय पढ़ना है, ठीक है ना। टॉपिक कितने हुए, एक दो तीन चार पांच टॉपिक है। जिला प्रशासन है, स्थानीय स्वशासन, ग्रामीण और शहरी दोनों है। कुल मिला के छह सात टॉपिक राजस्थान पॉलिटी में जबरदस्त कराऊंगा, सुपर डुपर, ठीक है ना, हंड्रेड परसेंट।
बात करता हूं राजस्थान इकोनॉमी थोड़ी ज़्यादा है, हालांकि सब टॉपिक उससे प्रश्न नहीं आएंगे, लेकिन सिलेक्टेड करेंगे अपन। निर्धनता बेरोजगारी है, जनसंख्या है, पशु क्षमता, कृषि, पर्यटन, परिवहन, उद्योग, वन वन्य जीव अभ्यारण्य या वन वन्य जीव मान लीजिए, ऊर्जा के विभिन्न स्रोत हैं, राजस्थान में आर्थिक नियोजन, अकाल, बाढ़, सूखा, सिंचाई परियोजना, बहुउद्देशीय परियोजना और खान एवं खनिज। अब जैसे इसमें क्या है कि जो वेरी इंपॉर्टेंट, जैसे खान एवं खनिज से प्रश्न जो आता ही आता है, क्योंकि भाई देखो सीधी सी बात है, पूरे सब राजस्थान जीके में economy, polity, geography, history, art and culture सब मिला के आएंगे पचास क्वेश्चन। तो ये तो है नहीं कि सब टॉपिक उस आ जाएंगे, टॉपिक पचास प्लस हो जाएंगे। कुछ टॉपिक से दो दो प्रश्न आएंगे, संत संप्रदाय है, लोक देवता, उनसे टॉपिक कल्चर ज्यादा आएगा। कल्चर तो घोट के पीना है, और पॉलिटी में पांच सात प्रश्न आएंगे हंड्रेड परसेंट, क्योंकि पॉलिटी का नॉलेज तो होना ही होना चाहिए, मतलब हर टॉपिक से पॉलिटी पर प्रश्न आएगा। पॉलिटी तो आपको हंड्रेड परसेंट घोटनी है, ठीक। दूसरी बात, कल्चर आपको हंड्रेड परसेंट घोटना है, ठीक है। और मॉडर्न हिस्ट्री और मिडाइवल हिस्ट्री वो भी हंड्रेड परसेंट, क्योंकि राजवंश है, बारह टॉपिक मैंने कंप्लीट करा रखा है, तो ज़्यादा मुश्किल, इनमें थोड़ी कटौती करेंगे, पढ़ाऊंगा तो सारा, लेकिन आप चाहें तो कुछ चीज़ें ऐसी होगी क्योंकि सबसे प्रश्न नहीं आएंगे, ठीक है, ये ध्यान रखना। लेकिन ये टॉपिक ये है। फिर है राजस्थान की मिडाइवल हिस्ट्री। मिडाइवल हिस्ट्री मध्यकालीन जो इतिहास है राजस्थान का, बारह क्लास अपलोड है, हंड्रेड परसेंट नो चेंज है, पूरा घोटना है। सिर्फ बारह क्लास वो मुश्किल नहीं है, बारह घंटे की बारह क्लास है, लेकिन उसमें क्वेश्चन आंसर भी देखा जाए तो छह घंटे की क्लास है बस। पूरे प्रमुख राजवंश आ जाएंगे उसमें। राजस्थान मिडाइवल हिस्ट्री में आपके टॉपिक क्या दे रखा है, प्रमुख राजवंश, प्रमुख राजवंश है ये क्वेश्चन, मतलब पूरे बारह क्लास है। एक ये टॉपिक फिर से पढ़ाऊंगा, राजस्थान की प्राचीन सभ्यताएं जो है, कालीबंगा, ये सब आहट सब है ना, इसको थोड़ा और अच्छे से कराना चाहता हूँ, हालांकि पहले मैंने करवाया था, लेकिन इसको और एक बार करा दूंगा, ठीक है। यहां से पक्का प्रश्न आएगा। और ये है कल्चर, मतलब राजस्थान जीके का जो अगर मैं बात करूं सौ परसेंट कोर्स की, तो ये अकेला फिफ्टी परसेंट खींचेगा, अकेला फिफ्टी परसेंट तो कल्चर आएगा, बाकी सब टुकड़ों में आएंगे, ये ध्यान रखना। पांच सात पांच सात प्रश्न आएंगे, इनसे प्रश्न पच्चीस प्लस आएंगे भाई, ये ध्यान रखना। लोक देवता है, लोक देवियां, संत संप्रदाय, त्योहार, मेले, रीति रिवाज, प्रथाएं, क्योंकि अब क्या है, आजकल की जनरेशन कल्चर से दूर भाग रही है, कल्चर सिखाना बहुत जरूरी है। हिस्ट्री कटौती कर देना हिस्ट्री की, क्योंकि अब कल्चर सिखाना चाहते हैं वो। रीति रिवाज, प्रथाएं, लोक नृत्य, लोक नाट्य, लोक संगीत, राजस्थान की भाषा बोलियां, साहित्य, राजस्थान के प्रसिद्ध संगीत संस्थान, संग्रहालय, वेशभूषा, आभूषण, वाद्य यंत्र, ये जो मैंने टिक किए हैं ये तो अपने हो गए। अब ये देखो दुर्ग वाला टॉपिक बड़ा है, शानदार कराऊंगा। चित्रकला टॉपिक बड़ा है और हस्तकला टॉपिक, ये थोड़े से, हस्तकला भी छोटा ही है, ये दो टॉपिक थोड़े बड़े हैं, बाकी ये तो और एक जनजाति है, बाकी ये तो मतलब पंद्रह बीस तीस मिनट की क्लासेज है, तीस तीस मिनट के बाद सड़ जाएगा। सबको हंड्रेड परसेंट कंप्लीट कर देंगे, मतलब बहुत छोटा सा बच्चा है कल्चर तो, ठीक है, बेफिक्र रहे। और नेक्स्ट अपना रीजनिंग, ये रीजनिंग एज इट इज बिल्कुल हंड्रेड परसेंट अपनी कंप्लीट है, पूरी प्लेलिस्ट एज इट इज, पूरी की पूरी प्लेलिस्ट BSTC की है वो, ठीक है। घड़ी, कैलेंडर, पासा, गनगनाब, वैन आरेख, तार्किक क्षमता, लॉजिकल वाला जो न्याय, मध्य अनुभव, श्रृंखला परीक्षण, व्यवस्था क्रम परीक्षण, बैठक व्यवस्था, सादृश्यता, समानता, चित्रों की गणना, आयु उम्र पर आधारित प्रश्न, वर्णमाला के अक्षरों के नंबर याद करना, क्लासिफिकेशन जिसको अपन बेमेल छांटना या वर्गीकरण कहते हैं, शब्दों के सार्थ क्रम, व्यवस्थित क्रम, अंग्रेजी वर्णमाला अक्षरों के क्रम में संबंधित परीक्षण, मैट्रिक्स में लुप्त या ज्ञात संज्ञा छांटना, चिन्ह आधारित दिशा ज्ञान परीक्षण और रक्त ब्लड ब्लड रिलेशन, रक्त संबंध। ये सारे के सारे टॉपिक लाइन वाइज बिल्कुल प्लेलिस्ट में जचा रखे हैं। घोट के पी जाओ, कहीं मत भटको, ध्यान डाइवर्ट हो जाएगा। इसमें एक फिक्स पैटर्न होता है, रोजाना के एक दो एक दो टॉपिक पढ़ते जाओ, हो जाएगा सिलेबस, ठीक है। फिर बात आती है हिंदी की, वर्णमाला, वर्ण विचार, संधि, समास, उपसर्ग पढ़ते विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, शब्द शुद्धि, वाक्य शुद्धि, वाक्यांश लेख शब्द, लोकोक्ति, मुहावरे, शब्द भेद जिसमें तत्सम, तद्भव, देश विदेशी पढ़ना पड़ता है, और समानार्थक शब्द। और चाहें तो कारक वाला वीडियो भी देख सकते हो, है ना, मैंने करवा तो रखा है, हालांकि इसमें प्रश्न कभी कभी नया भी आते हैं, लेकिन आ, आ सकते हैं। ये हंड्रेड परसेंट हिंदी भी कंप्लीट है, प्लेलिस्ट अप टू डेट है, देख लेना इसको भी, ठीक है। <clears throat> इंग्लिश के अंदर tense, active, passive, direct indirect speech, articles, antonym, synonym, one word substitutions, kind of sentences, article, preposition, conjunction. कुछ एक आधा टॉपिक जुड़ भी सकता है, चाहे हिंदी में एक टॉपिक जुड़ सकता है, इसमें जुड़ सकता है, लेकिन इतने तो अपन को करने करने हैं, जिसमें शायद ये तो अपन कर रखे हैं, कैप्सूल भी तैयार है, बाकी और भी ट्राई करेंगे कि सारे टॉपिक मैं आपको करवा दूं। वेरी वेरी इजी, ज़्यादा मुश्किल बात नहीं। <clears throat> टीचिंग एप्टीट्यूड, शिक्षण अभिरुचि में शिक्षण अधिगम, सतत व्यापक मूल्यांकन, क्षमता, कौशल, सामाजिक सजगता, सृजनात्मकता, व्यवसायिक जिसको प्रोफेशन एप्टीट्यूड बोलता बोला जाता है। ये है भाई आपका सिलेबस, ठीक है। इस सिलेबस में सबसे बड़ी चीज़ है तो राजस्थान जीके की है। अब ये इतना सिलेबस है, लेकिन इस सिलेबस को 50 दिन में कंप्लीट कैसे करें, इस इसको तो आपको पेज को चिपका के सामने रखना है रखना है। अब वो कैसे कंप्लीट करें उसकी रणनीति मैं आपको बता रहा हूं। देखो, अब इस सिलेबस को 50 दिन में कंप्लीट कैसे करें, तो एक पूरा दिन, उस पूरे दिन में 6 घंटे राजस्थान जीके पढ़नी है। पहला स्लॉट 4 घंटे का होगा और दूसरा स्लॉट 2 घंटे का। अभी कब कब पढ़ना भी आगे बताने वाला, एक बार रुकना आप, ठीक है। पहला स्लॉट 4 घंटे का, दूसरा स्लॉट 2 घंटे का, कुल मिला के 6 घंटे आपको राजस्थान जीके पढ़ना है। अभी कब पढ़ना आगे बताऊंगा, पहले सुन लो। यानी पर डे आपको 2 टॉपिक कंप्लीट करना है, जिसमें एक बड़ा टॉपिक जैसे संत संप्रदाय जैसा कंप्लीट करने लगे, एक कोई छोटा कर लो, एक छोटा कर लो, या फिर वन एंड हाफ भी कर सकते हो, वन एंड हाफ भी कर सकते हो, क्योंकि राजस्थान जीके में अगर मैं देखूं तो लगभग 50 प्लस टॉपिक है सब सभी को मिला के, तो आराम से रोजाना का एक आधा टॉपिक अपन को करना पड़ेगा। अगर वन एंड हाफ कर लेते हो तो 8-10 दिन अपन पीछे बच जाएंगे रिवीजन के लिए, क्योंकि रिवीजन फुल कोर्स का बहुत जरूरी है। तो वन एंड हाफ टॉपिक तो कर ही लेना पर डे। 6 घंटे अपन को पढ़ना है, कैसे पढ़ना बता दूंगा।
रीजनिंग तीन दिन में दो टॉपिक कंप्लीट कर लो, तीन दिन में दो टॉपिक हो जाने चाहिए। मतलब ये है कि बीस टॉपिक है तो मल्टीप्लाई बाय टेन कर दूं मैं, तो बीस टॉपिक आपके हैं और तीस दिन में कंप्लीट हो जाएंगे। मल्टीप्लाई बाय टेन लिखा है मैंने, तीन दिन में दो टॉपिक, मतलब एक दिन में जैसे एक टॉपिक हो गया, अगले में आधा, फिर अगले में आधा, ऐसे कैसा भी कर लेना, या सवा पौन जो भी कर लिया। कुल मिला के तीन दिन में दो टॉपिक हो जाने चाहिए। एक बड़ा टॉपिक है तो उसको दो दिन पढ़ लो, तीसरे दिन एक छोटा पढ़ लो, तो तीन दिन में दो टॉपिक हो गए। कुल मिला के तीस दिन लगेंगे, क्योंकि आपके हर तीन दिन में हर दो टॉपिक, तो बीस टॉपिक तीस दिन में कंप्लीट आपके हो जाएंगे, ठीक है। फिर पीछे जो दिन बचेंगे ना वो रीजनिंग की प्रैक्टिस में दे देंगे, क्योंकि रीजनिंग में पचास बटा पचास लाना है, ठीक है। अभी बताऊंगा रणनीति कैसे क्या करना है। हिंदी इंग्लिश का मामला ऐसा है कि दो दिन लगातार तो हिंदी पढ़नी है और फिर तीसरे दिन पढ़नी है इंग्लिश, फिर दो दिन लगातार हिंदी, फिर तीसरे दिन इंग्लिश, मतलब ऑल्टरनेट डे चलाना है, लेकिन दो दिन का ऑल्टरनेट मानना है इसमें कि दो दिन हिंदी, अगले दिन इंग्लिश, फिर दो दिन हिंदी, अगले दिन इंग्लिश, इस तरीके से करते जाना है। पचास दिन पूरे खर्च नहीं करना है इस पर, दस पंद्रह दिन लास्ट में इसके बचाना है ताकि रिवीजन कर सके, ये भी विशेष तौर पे ध्यान रखना है, ठीक है। इंग्लिश को थोड़ा कम देना है, हिंदी को ज़्यादा टाइम देना है। नेक्स्ट मैं बात करूं शिक्षण अभिरुचि की, तो दो घंटे पर डे पढ़ लो। और इसमें टॉपिक हालांकि मैंने अपलोड कर रखे हैं, जरूरत नहीं है, ज़्यादा कोशिश करनी है क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस की, ताकि जितनी ज़्यादा क्वेश्चन देखोगे, सॉल्व करोगे, दिमाग ऑटोमेटिक खुल, खुलेगा उससे, ठीक है ना। ये रणनीति आपको भाई अप्लाई करनी है हर हालत। अब करना क्या है, पर डे कैसे पढ़े, पर डे स्टडी प्लान ऐसा है कि मैं तो देखो मॉर्निंग को ही कहूँगा ज़्यादा, बाकी आपकी इच्छा है। मॉर्निंग में अगर आप छः बजे पढ़ने बैठ जाते हो, छः बजे पढ़ने बैठने के लिए पाँच बजे उठना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि उठ के फ्रेश फ्रेश होके जो भी आप नहा धो के रेडी होके बैठना है। प्रॉपर घर में भी बैठे हो तो लाइब्रेरी वाली फीलिंग आनी चाहिए। जैसे ऑफिस जाते हैं पर नहा धो के बिल्कुल, या अपने काम पे जाते हैं, स्कूल जाते हैं तो एकदम नहा धो के बिल्कुल प्रॉपर वे में जाते हैं ना, वैसे सिस्टम को फॉलो करना है, ठीक है। उससे स्टडी हमेशा ही अच्छी होती है। उठो, फ्रेश हो जाओ, ब्रश व्रश करो, नहाओ धो, फिर उसके बाद में जो भी ब्रेकफास्ट दूध दूध पीना है बैठ जाओ, घंटे भर की प्रोसेस है। छः बजे बैठ जाओ, छः से साढ़े दस। आप कहोगे सर चार घंटे की बात हुई थी, आधा घंटा मैंने ज़्यादा दिया है, होते तो साढ़े चार घंटे, लेकिन मैंने लिखा चार घंटे, आधा घंटा जो है ना, आधा घंटा वो बीच में आप रुकोगे भाई, लगातार साढ़े चार घंटे थोड़ी पढ़ सकता है भाई। जैसे लगातार दो घंटे पढ़ लिए, पाँच मिनट का ब्रेक भी लिया, पानी वानी पी लिया, वॉशरूम जाए वगैरह, ऐसा करके आधा घंटा मैंने आपको फालतू दे दिया, दस पंद्रह मिनट दस मिनट का रेस्ट हो जाएगी, ठीक है। फिर साढ़े दस बजे आप उठना है वहाँ से, उस टाइम साढ़े दस से लेके ग्यारह के बीच में आप खाना वाना खा सकते हो, है ना। सुबह सुबह जो भी आप ब्रेकफास्ट खाना कुछ भी खाते हो खा लो। फिर ग्यारह बजे आपको वापस बैठना है, ग्यारह से एक। अच्छा सुनो, छः से साढ़े दस, चार घंटे लगातार राजस्थान जीके का ऐसा टॉपिक निचोड़ना है कि अंदर बीज भी नहीं बचने चाहिए। समझ में आ गई क्या कह रहा हूं मैं? तो चार घंटे राजस्थान जीके घोट घोट के पी जाना है। उसके बाद में ग्यारह से दो, दो घंटे रीजनिंग चैप्टर भी पढ़ना है प्लस प्रैक्टिस करनी है लगातार दो घंटे रीजनिंग। फिर एक बजे से आप एक बजे जो है, क्योंकि ग्यारह बजे आप खाना खा चुके हैं, बार बार खाना वाना नहीं खाना रहे, कोई ऐसा कोई वो नहीं करना है। फिर एक बजे आप क्या है कि सुबह लगातार पढ़ रहे हो, पाँच बजे के उठे हुए हो, अब बीच में नींद बहुत ज़रूरी है। कुछ बच्चे कहते हैं नींद आती नहीं, अरे ऑटोमेटिक आ जाएगी, पढ़ गई तो देख अभी पढ़ा ही नहीं। पच्चीस तीस मिनट की एक झपकी लेनी है, कुंभकर्ण वाली नींद नहीं लेनी। अगर नींद नहीं आ रही है तो यहां पर मत लो, यहां ले लेना, वो आपकी मर्जी है, कहीं पर भी एक छोटा सा झपकी लेनी है, छोटी झपकी लेनी है। पच्चीस तीस मिनट की नींद की एक झपकी बहुत ज़रूरी है। लाइब्रेरी में भी बच्चे आपको पता है टेबल पे ही सो जाते हैं और उठ के फिर मुंह धो के एकदम जो भी चाय पीना है पी लो, उसके बाद में जो जो पढ़ाई होती है जिसकी कोई बात ही अलग है। लेकिन सोना पच्चीस तीस मिनट ही, ताकि शाम को तुरंत वापस नींद आ जाए। दिन में घंटा डेढ़ घंटा चेप दिया तो फिर शाम को नहीं आएगी, पूरा सिस्टम खत्म है। फिर फिर दो बजे वापस लग जाओ। हालांकि मैंने ओवरऑल घंटा पर बीच में दिया है, एक बजे के बाद में एक सवा एक शुरू हो जाओगे तो मतलब दो बजे से वापस बैठ जाओ। दो से सवा पाँच, दो से सवा पाँच, तीन घंटे ही लिखे मैंने, पंद्रह मिनट फालतू रखी है, लगी जाए कहीं ना कहीं। तीन घंटे लगातार आपको फिर राजस्थान जी के पढ़ना है। अगर आप यहां पर सपोज यहां पर आप आर्ट एंड कल्चर पढ़ते हो, है ना, तो यहां पर आप है ना, यहां पर आप हिस्ट्री पढ़ लो, ठीक है। जैसे वहां आर्ट एंड कल्चर पढ़ ली, यहाँ हिस्ट्री पढ़ ली, हिस्ट्री कंप्लीट होते अपन क्या लेंगे, यहाँ अगर आपने आर्ट एंड कल्चर पढ़ ली तो यहाँ पर आपको हिस्ट्री पढ़नी है, ठीक है ना, यहाँ पर आप हिस्ट्री पढ़ लेना। मतलब कुल मिला के दो राजस्थान जी के दो स्लॉट में पढ़नी है, कुल मिला के चार घंटे वहां, दो घंटे, तब जाके कोर्स होगा। यहां पर तीन घंटे ले लिए कि अच्छा तीन ले लिए भाई, तीन चार सात घंटे हो गए राजस्थान जी के। कुछ दिन चलाना है इसको क्योंकि यही है ज्यादा। फिर आप सवा पांच से लेके साढ़े सात, सवा पांच से लेके साढ़े सात का मतलब है दो घंटे ये हो गए। आप ये ऑल्टरनेट डेज में दे सकते हो, दो दिन हिंदी फिर इंग्लिश, दो घंटे के चला लो। फिर साढ़े सात से लेके नौ बजे तक शिक्षण अभिरुचि, डेढ़ डेढ़ घंटा शिक्षण अभिरुचि का एक कोई मॉडल पेपर सोल्व कर लो, छोटा सिलेबस है, ज़्यादा लोड लेने की जरूरत नहीं है। हाँ कुछ पंद्रह बीस मिनट ऊपर नीचे आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। फिर नौ से दस के बीच में आप डिनर प्लस थोड़ी वॉक वॉक करना भाई, है ना, ऐसा नहीं बैठे बैठे रहो, दिन भर बैठे थोड़ी वॉक कर लेना खाना वाना खाने के बाद में। फिर दस से ग्यारह, ये जो एक घंटा है दस से ग्यारह वाला, इसके अंदर आप रिवीजन कर सकते हो, थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत रिवीजन, ऐसा नहीं क्योंकि दिन भर में प्रैक्टिस करे, करे हुए हो, ऐसे नॉर्मल देख लिया कुछ, या कोई छोटा मोटा कोई लाइव टेस्ट वगैरह कोई अगर देना हो या कोई टेस्ट पीछे आप रह गया तो वो दे लो। और फिर नेक्स्ट डे की प्लानिंग करके सोना है आज ही, क्योंकि सुबह सुबह ऐसा नहीं कि बैठ गए फिर क्या पढ़ूँ, अच्छा वो पढ़ लेता हूँ और वो टॉपिक पढ़ूँ क्या वो पढ़ूँ, ऐसा नहीं। अभी फिक्स करके सोना है कि मुझे आर्ट एंड कल्चर में नेक्स्ट डे टॉपिक कौन सा पढ़ना है, उसकी क्या क्या प्लानिंग है, रजिस्टर मेरे पास है क्या, पेन कॉपी मतलब पूरी प्लानिंग करके फिर सीधा उठ के जाना ही है सुबह तो, और लाइब्रेरी ज्वाइन कर रखी फिर तो कहना ही क्या। तो ये सिस्टम आपको फॉलो करना है। जो भी आपके चार दो छः तीन सात दो नौ दो ग्यारह बारह घंटे की भाई पढ़ाई कम से कम है, इससे इसमें आप जोड़ सकते हो, अगर हिम्मत है तो प्लस कर लेना, इसके पीछे मत जाने देना, ठीक है। ये बारह तेरह घंटे की आपको पढ़ाई करनी है।
संडे रिवीजन डे रखना है और संडे को ही अपन फिक्स लाइव टेस्ट लिया करेंगे। बीच में लाइव टेस्ट थोड़े दिन बंद करूंगा, ओनली संडे लाइव टेस्ट लूंगा ताकि मतलब टॉपिक कंप्लीट कर सकें। फिर लाइव टेस्ट ले लेंगे, रगड़ देंगे लास्ट में पंद्रह बीस दिन पूरे, ठीक है। तो अभी live test only for Sunday, Sunday revision day, ठीक है। Sunday revision day plus live test, revision day plus live test, घोटना है बस, जबरदस्त तरीके से घोटना है। टारगेट साढ़े चार सौ प्लस बिना पार नहीं पड़ेगी। कैसे कैसे लाना है मेरी बात सुन लो। हर हालत के अंदर आपको रीजनिंग जो है, रीजनिंग में रीजनिंग में पचास क्वेश्चन आते हैं, हर हालत पैंतालीस क्वेश्चन सही होने चाहिए। पैंतालीस क्वेश्चन अगर सही नहीं है तो पार नहीं पड़ेगी। पंद्रह आंसर लग जाएगी, एक बार एक तेरह, एक सौ पैंतीस नंबर आपने यहाँ गोट लेना है। इसके बाद में बात करूं हिंदी की, हिंदी में आएंगे भाई तीस क्वेश्चन, तीस में से पच्चीस हर हालत, पच्चीस हर हालत करने ही पड़ेंगे, तो पचहत्तर ये हो गए, ठीक है। इंग्लिश की मैं बात करूं तो पिछली बार कैप्सूल दिया था, तेरह चौदह प्रश्न बच्चे करके आए थे। बीस में से कोशिश करेंगे कि अपन पंद्रह क्वेश्चन करें, ठीक है, पंद्रह तो करें ही करें, तो पैंतालीस नंबर इसके आ जाएंगे। इसके बाद में मैं क्या क्या रह गई, रीजनिंग हो गई, ये हो गई। इसके बाद में राजस्थान जी के, भाई ये तो था भंडार समुद्र है, लेकिन कोशिश करनी है कि पैंतालीस प्रश्न तो करके आओ, प्रैक्टिस करोगे तो आराम से कर लोगे बयालीस पैंतालीस प्रश्न। तो एक काम करता हूँ मैं थोड़ा कट कॉपी पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पर, इसका मामला है ना, ये जो पैंतालीस है पंद्रह की जगह यहाँ तो करते हैं तेरह, तेरह करते हैं, इंग्लिश में तेरह करते हैं, तेरह तीन उनतालीस हो गए, ठीक है। थोड़ा एक बार हिसाब बताऊँ मैं आपको, ये हो गए उनतालीस, ठीक है। और यहाँ पर पैंतालीस की जगह अपने एक काम करते हैं, मतलब बयालीस कर लेते हैं, चलो बयालीस, तो छः और बारह, एक सौ छब्बीस नंबर ये अपने इसके राजस्थान जी के हो गए। राजस्थान जी के हिंदी इंग्लिश ये। अब बची साइकोलॉजी, साइकोलॉजी में भाई हर हालत पैंतालीस प्रश्न आपको करने ही पड़ेंगे, हर हालत पैंतालीस क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। तो तीन बजे पंद्रह ऐसे लगी बारह तेरह एक सौ पैंतीस। अब ये मैंने मोटा मोटी ज़्यादा बताया कुछ, अब इसमें कट कट पेस्ट होगा, पचहत्तर, थर्टी नाइन और एक सौ छब्बीस। अगर मैं जोड़ूं तो पंद्रह, पंद्रह के बाद में बीस, मतलब पंद्रह बीस और ये तीस हो गए ना, हाँ से लगी तीन, तीन तीन छः तीन नौ, तीन बारह, बारह दो चौदह इक्कीस, हाँ से लग जाएगी दो, दो तीन चार पाँच, तो पाँच सौ दस बन रहे हैं, पाँच सौ दस है ना। क्या पॉजिटिव रेस्पॉन्स आया है। अब सब में थोड़ी थोड़ी कटौती कर देंगे, क्योंकि जो मैंने अभी ये लेके चलना है, कि टारगेट लेके चलना है, आराम से साढ़े चार सौ गोट दोगे, समझ में आई ना, क्योंकि इतना नहीं आएंगे रे, इसमें कट पेस्ट करना पड़ेगा। इंग्लिश राजस्थान जीके में चालीस परसेंट मुश्किल से सही होंगे, भयंकर गोटोगे तब, ठीक है ना, चालीस बयालीस कर लोगे, थोड़ी हिंदी में भी कटेंगे, इंग्लिश में भी कटेंगे, रीजनिंग में भी कटेंगे। तो इनका ऑप्शन है कि अपन को करना है, लेकिन टारगेट ही लेके चलना है कि 500 प्लस लेके चलें, साढ़े चार सौ तो आके आए, निचोड़ के कैसे न कैसे करके आए, ठीक है। तो ये बाकी बेस्ट विशेष आपको, फॉर्म भरो, अपने इष्ट देव को याद करके भरो, अच्छे से भरो, पेरेंट्स का आशीर्वाद लेके जाओ, बहुत अच्छा पेपर होगा, नो डाउट, हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी है। दिन रात एक करेंगे, जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा करना, किसी के बहकावे में आके कोर्स वोर्स परचेज करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सारे के सारे सबको मैं चैनल पे ला दूंगा, चिंता मत करो तुम। आपसे पैसे भी ले लेंगे फिर फ्री में वो लाइव हो आएंगे, उससे मतलब नहीं है ना, पैसे खरीदो कुछ भी नहीं। इतने टेक्नोलॉजी के ज़माने में बी एस टी छोटा सा एग्जाम है, इसमें थोड़ी कोर्स कर सकते ना। पढ़ाई करो ज़बरदस्त तरीके से, बहुत कुछ पाओगे, हिम्मत रखना, ठीक है। तो बेस्ट विशेष, फॉर्म भरो, फिर पढ़ते हैं अपन टारगेट 500 प्लस, ठीक है, ओके।